आज पहली फरवरी दो हजार चौबिस है हम सभी ब्रामणों का लक्षे है ब्रामण से संपून फरिष्टा और फिर देफता बनना इस साल के शुरुवात में तपस्या मास में बाबा ने हमें ब्रामण से फरिष्टा अव्यक्त डबल लाइट बनने के इशारे दिये और इस मास बाबा हमें फरिष्टा से भी आगे देवता बनने का जो गुण है उसके बारे में इशारे दे रही है और वो गुण है मधुर्था का तो इस पूरे मास जानेंगे कि मधुर्था के गुण को धारन करके मधुसुदन का नाम कैसे बाला करें और हर रोज एक स्वमान भी लेंगे तो आज का स्वमान है मैं सफलता मूरत आत्मा हूँ सफल हुने में मधुर्था का गुण क्या रोल प्ले करता है आई ये जानते हैं आज के बाबा के अव्यक्त इशारों से मधुर्था ऐसी चीज है जिसकी धारना से सदा हर्शित रह सकते हो और दूसरों को भी कर सकते हो मधुर्था को धारन करने वाला यहां भी महान बनता है और वहां भी मर्तबा पाता है मधुर्था से ही मधु सूदन का नाम बाला कर सकते हो मधुर्था रूपी मधु जिनके पास है उन्हें हर कार्य में सफलता प्राप्त होती है उनके मस्तक पर सफलता का सितारा चमकता रहता है आज बाबा ने हमें मधुर रहने के कई फायदे बताए मुख्यों रूप से बाबा ने बताया कि जो मधूर होता है वो सदा हर्शित रहता है जो देवताओं के चित्रों में भी देखा जाता है दूसरा बाबा ने कहा कि जो मधूर होता है वो हमेशा अपने का भी और दूसरों को भी हर्शित करता है वो मदु सुदन का नाम भी बाला करता है अर्थात बाबा की प्रत्यक्षता में भी सहयोगी बनता है जो मधुर रहता है वो हर कारे में सफलता भी सहच प्राप्त कर सकता है और यहां भी महान बनता है और आगे भी वो महान अर्थात उच मरतबा पाता है ऐसी क्या विशेष्टा है मधूरता के अंदर और कैसे उससे हम सफल बन सकते हैं वास्तव में मधूरता मन की भी है वानी की भी है तो कर्वों की भी है जब मन से हम मधूर हैं अर्थात कोई भी कमजोरी का संकल्प हमारे मन में नहीं आता तो हमारी सारी शक्तियां अच्छे कार्य में या जो हम करना चाते हैं उसमें केंद्रित होती है वानी से अगर हम मधुर हैं तो वानी की मधुरता सब के साथ हमारे स्वभाव को निर्मल करती जाती है अच्छा करती जाती है और कोई भी आत्मा भले उसके कैसे भी संसकार हो लेकिन वो विग्न रूप नहीं बनती क्योंकि ताली हमेशा दो हातों से बचती है और एक मधुर है तो एक हात ताली बजाने के लिए है ही नहीं और कार्य के अंदर भी जितना जादा हमारे संकल्पों की शक्ती और हमारे संबंधों का जो अच्छे वाइब्रेशन हैं जो सब की दुआएं हैं वो हमारे साथ लगती हैं तो कार्य भी हमारे सहज हो जाते हैं और मधुरता के गुर्ण से हम सफलता मूरत सहज ही बन सकते हैं ओम शांती